जैसे अगर आपको कोई स्टॉक बाय या सेल करना है तो आपको वहाँ पे बहुत सारे order types दिखते हैं, जैसे कि market order, limit order, day order या इमीडिएट और कैंसिल ऑर्डर। तो आप वो चीज़ देख के थोड़ा कंफ्यूज हो सकते हैं कि ये क्या होते हैं। तो आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ऑर्डर्स कितने टाइप्स के होते हैं और उनका एग्जैक्ट मीनिंग क्या रहता है, ताकि जब भी आप कोई ऑर्डर प्लेस करते हैं आपको पता रहे कि आप किस टाइप का ऑर्डर और किस टाइम पे प्लेस कर रहे हैं। तो जब भी आप कोई ऑर्डर प्लेस करते हैं, आप अपने ब्रोकर को स्टॉक एक्सचेंज में एक पर्टिकुलर इंस्ट्रक्शन देने बोल रहे हैं और जब भी इंस्ट्रक्शन फुलफिल हो जाती है, स्टॉक एक्सचेंज में आपका ऑर्डर प्लेस हो जाता है। सो, आप बेसिकली दो जगह पे ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं, एक एनएसई जो कि है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज और दूसरा बीएसई जो कि है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। तो आप अगर कोई भी स्टॉक चूज़ करते हैं, अगर वो दोनों जगह लिस्टेड है एनएसई और बीएसई में, तो आप चूज़ कर सकते हैं कि आपको उसको कहाँ पे बाय करना है। तो अभी हम बात करते हैं मार्केट में मेजर दो ऑर्डर्स के बारे में, एक Market Order और दूसरा Limit Order. Market Order का मतलब है कि अगर कोई स्टॉक की प्राइस अभी चल रही है हंड्रेड रुपीज़ या हंड्रेड एंड फाइव रुपीज़, तो आप उसी प्राइस पे वो स्टॉक खरीदने का ऑर्डर दे रहे हैं। तो वो प्राइस चेंज भी हो सकती है, 105 से जाके वो 102 भी हो सकती है या 108 भी हो सकती है। तो इसमें आप प्राइस चेंज नहीं कर सकते हैं। तो अगर आप 105 पे ऑर्डर डाल रहे हैं तो हो सकता है कि आपको वो स्टॉक 107 पे भी मिले, हो सकता है आपको स्टॉक 102 पे भी मिल जाए। सो इसका एक एडवांटेज ये होता है कि आपका ऑर्डर फुलफिल होने के चांसेस बहुत जल्दी हो जाते हैं। बट इसका एक डिसएडवांटेज ये है कि जो भी मार्केट प्राइस चल रही है, या तो ऊपर या नीचे, आपका स्टॉक ऑर्डर उसी पे जाता है। तो मान लीजिए आप 10 स्टॉक का ऑर्डर प्लेस कर रहे हैं दो सौ रुपये पे, तो आपने अगर ऑर्डर प्लेस किया तो और वो शेयर का प्राइस अगर फ्लक्चुएट हो जाता है, दो सौ रुपये से वो दो सौ आठ रुपये पे चले जाता है, सो Market Order में आपका ऑर्डर दो सौ आठ रुपये पे एग्जीक्यूट होगा और ना कि दो सौ रुपये में। बट इसका एक एडवांटेज ये रहेगा कि आपका ऑर्डर फुलफिल होने के चांसेस बहुत जल्दी हो जाएंगे। अब बात करते हैं Limit Order के बारे में। सो Limit Order का मतलब होता है कि आप अपनी एक प्राइस पे आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट कर सकते हैं। इसका मतलब अगर कोई शेयर का प्राइस चल रहा है पाँच सौ रुपये, सो आप उसको खरीदने का ऑर्डर डाल सकते हैं चार सौ अस्सी रुपये पे, चार सौ नब्बे रुपये पे, पर आपका ऑर्डर तभी एग्जीक्यूट होगा जब वो प्राइस चार सौ नब्बे या चार सौ अस्सी तक आएगी। अगर वो प्राइस उतनी नीचे आए नहीं तो आपका ऑर्डर मार्केट में जाएगा ही नहीं। तो मान लेते हैं आपको सौ शेयर का एक ऑर्डर प्लेस करना है और उसमें हर शेयर का प्राइस चल रहा है डेढ़ सौ रुपये, पर आपको वो शेयर खरीदना है एक सौ चालीस रुपये पे और आपने एक सौ चालीस रुपये का बाय ऑर्डर डाल दिया दो सौ शेयर के लिए।
तो जब तक 140 का प्राइस नहीं आता है शेयर का, आपका वो ऑर्डर मार्केट में एग्जीक्यूट नहीं होगा। बट अगर वो प्राइस 140 आ गया तो आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो ये उसका एक एडवांटेज है और एक डिसएडवांटेज भी कि आप अपना डिज़ायर्ड प्राइस डाल सकते हैं, बट अगर आपका डिज़ायर्ड प्राइस आया ही नहीं तो आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट ही नहीं होगा। हो सकता है कि वो डेढ़ सौ से आके 142 या 141 तक आ जाए, बट आपने ऑर्डर 140 पे डाला है, तो जब तक वो 140 नहीं आएगा आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं होगा। तो ये जनरली मार्केट में ट्रेडर्स यूज़ करते हैं जब उनको पता है कि हमको स्टॉक ये प्राइस पे बाय करना है और एक ये प्राइस पे सेल करना है। अभी हमने आपको बताया Market Order और Limit Order के बारे में। तो अभी इसमें एक और order type है जो कि है स्टॉप ऑर्डर। बहुत लोग इसे Stop Loss Order भी बोलते हैं। तो जैसे कि आप नाम से ही आप इसे समझ सकते हैं, Stop Loss Order मतलब आप अपना लॉस स्टॉप करना चाहते हैं। तो जैसे अगर आपने कोई बाय ऑर्डर डाला है सौ पे एंड आप एक्सपेक्ट करते हैं कि वो और ऊपर जाए, बट कभी-कभी आपके एक्सपेक्टेशन के अगेंस्ट भी मार्केट जा सकता है कि मार्केट ऊपर जाने के बजाय नीचे आ जाए। सो आपका जो लॉस है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए आप Stop Loss Order डाल सकते हैं। सो जैसे आप अपना Stop Loss Order डालते हैं 95 पे, तो मतलब आप ये प्रिडिक्शन ले रहे हैं कि हाँ मैं पाँच रुपये पर स्टॉक लॉस लेने के लिए रेडी है। तो जैसे 95 पे आपने अगर ऑर्डर डाला तो 95 पे जब भी मार्केट आता है आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा और आपका पाँच रुपये से ज़्यादा लॉस इस केस में नहीं हो सकता है। सो अभी स्टॉप ऑर्डर भी दो टाइप के होते हैं, एक Stop Loss Market और Stop Loss Limit. तो Stop Loss Market का मतलब अगर कोई शेयर का प्राइस सौ रुपये चल रहा है और आपने 95 पे Stop Loss Order लगाया है, सो Stop Loss Market में आपका ऑर्डर 95 पे ट्रिगर होगा और 95 पे ही एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो इसीलिए ज़्यादातर लोग stop loss limit order prefer करते हैं। इसमें आपने 95 पे आप अपना ट्रिगर प्राइस सेट कर लेते हैं और उससे थोड़ा नीचे आप अपना लिमिट प्राइस सेट कर लेते हैं। तो जैसे 95 का अगर आपका ट्रिगर प्राइस है तो समझिए 94.6 या 94.8 पे आप अपना लिमिट प्राइस लगा लेते हैं। इसका मतलब 95 पे आपका ऑर्डर मार्केट में ट्रिगर हो जाता है, बट एग्जीक्यूट होने के लिए उसको 94.6 या 94.8 जो भी आपने ऑर्डर सेट किया है उतना आना चाहिए। तो स्टॉप ऑर्डर में ये एक इश्यू है कि अगर मार्केट एकदम ड्रास्टिकली फॉल हो जाता है और आपने अगर Stop Loss Order डाला है तो हो सकता है कि कभी-कभी आपका Stop Loss Order एग्जीक्यूट ही ना हो। आपका Stop Loss Order मार्केट में ओपन है बट वो एग्जीक्यूट ही नहीं हो। तो जैसे आपने इस केस में 95 का अगर ऑर्डर डाला था एंड एकदम से वो प्राइस मान लीजिए 85, 88 या 90 आ जाती है, तो हो सकता है कि आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट ना हो, आपका ऑर्डर अभी भी मार्केट में ओपन हो। अब हम बात करते हैं दूसरे order types की।
जिसमें सबसे पहला है cover order. So cover order का मतलब है कि आप इसमें अपना बाय प्राइस और स्टॉप लॉस एक साथ डाल सकते हैं। आपको ऐसा नहीं कि आप एक ऑर्डर डालिए फिर आपको वापस आके Stop Loss Order डालना है। सो Cover Order का एडवांटेज ये है कि अगर कोई प्राइस जैसे सौ रुपये चल रही है, सो वहाँ आप अपनी लिमिट प्राइस डाल दिए एंड उसी के साथ वहाँ पे आपको एक स्टॉप लॉस का भी ऑप्शन मिल जाता है। तो वहाँ पे आपने 95 का स्टॉप लॉस डाल दिया फॉर एग्जांपल और एक साथ ऑर्डर प्लेस कर दिया। सो यहाँ पे इसका एडवांटेज ये है कि आपको दो ऑर्डर प्लेस नहीं करने पड़ते हैं, आप एक ही इसमें ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। फिर इसके साथ एक और रहता है bracket order. So bracket order का मतलब ये है कि cover order plus target price. So bracket order में तीन चीज़ होती है, आपका buy price, target price and stop loss. So buy price मान लीजिए सौ रुपये है एंड आपका टारगेट उसका है एक सौ दस रुपये एंड स्टॉप लॉस है नाइन्टी फाइव रुपीज़। सो अगर आपका 110 का टारगेट हिट हो गया, सो आपका जो Stop Loss Order है वो ऑटोमेटिकली कैंसिल हो जाएगा। वहीं अगर आपने सौ रुपये में खरीदा है एंड अगर वो 95 हिट कर गया तो आपका Stop Loss Order ट्रिगर हो जाएगा एंड उसी टाइम पे आपका जो टारगेट ऑर्डर है 110 का वो कैंसिल हो जाएगा। कुछ लोग इसे ओसीओ भी बोलते हैं, जिसको बोलते हैं one cancels another. So bracket order यही है। सो Bracket Order और Cover Order में बेसिकली डिफरेंस ये है कि bracket order is advancement of cover order. So market timing रहती है 9:15 AM से 3:30 PM तक। बट हो सकता है कि आप में से कुछ लोग ये टाइम में अवेलेबल ना हो ऑर्डर प्लेस करने के लिए, या आपको जब आप शाम को काम से घर आएँ आपको रिसर्च करके फिर ऑर्डर डालना है। सो, इसके लिए एक आपके पास ऑप्शन रहता है amo का, जिसको बोलते हैं आफ्टर मार्केट ऑर्डर्स। तो अगर आप 9:15 टू 3:30 के बीच में आप ऑर्डर नहीं प्लेस कर सकते हैं, सो आप आफ्टर मार्केट आपका ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। सो आफ्टर मार्केट मतलब आप समझिए चार बजे भी प्लेस कर सकते हैं, सुबह आठ बजे भी प्लेस कर सकते हैं, पर ये आपको आपके ब्रोकर से चेक करना पड़ेगा क्योंकि हर ब्रोकर का अलग-अलग टाइमिंग रहता है। तो जैसे आपने अगर चार बजे कोई ऑर्डर प्लेस किया, सो आपका ऑर्डर नेक्स्ट मार्केट डे पे एग्जीक्यूट होगा। तो ये सुबह नौ बजे एग्जीक्यूट होगा या सवा नौ बजे, डिपेंडिंग ऑन द ब्रोकर. तो अगले दिन की जो सुबह प्राइस रहेगी आपका ऑर्डर उसी पे एग्जीक्यूट होगा। मान लीजिए आपने ऑर्डर प्लेस किया चार बजे, जिसका प्राइस चल रहा है कोई शेयर का सौ रुपये, एंड अगले दिन अगर सुबह मार्केट खुला एक सौ चार रुपये पे, तो आपका ऑर्डर सौ रुपये पे नहीं बल्कि एक सौ चार रुपये पे एग्जीक्यूट होगा। सो जब भी आप कोई ऑर्डर प्लेस कर रहे हैं आप उसको दो तरीके से प्लेस कर सकते हैं, एक पहला डिलीवरी लेके और दूसरा इंट्राडे में। सो डिलीवरी का मतलब ये रहता है कि अगर आप स्टॉक का कोई बाय ऑर्डर डाल रहे हैं, सो आपको उसकी डिलीवरी चाहिए, मतलब आपको वो सारे शेयर्स आपके डीमैट अकाउंट में चाहिए। सो ये रहता है डिलीवरी में। और दूसरा रहता है इंट्राडे। सो इंट्राडे मतलब आप अगर सुबह ऑर्डर प्लेस कर रहे हैं, आपको उसको शाम तक एग्जिट करना है।
सो डिलीवरी बेसिकली जो इन्वेस्टर्स रहते हैं वो प्रेफर करते हैं एंड जो ट्रेडर्स रहते हैं वो इंट्राडे प्रेफर करते हैं कि सुबह उन्होंने एक प्राइस पे ऑर्डर प्लेस कर दिया एंड मार्केट बंद होने तक उन्होंने उसको सेल भी कर दिया। तो इंट्राडे में जब भी आप करते हैं आपको स्टॉक की डिलीवरी नहीं मिलती है, आपने सुबह बाय किया एंड शाम को आपने सेल कर दिया। इससे कई कई ब्रोकर्स पे अलग अलग टर्म्स में भी यूज़ होता है। जैसे कहीं पे आपको दिखेगा एम आई एस दिखेगा, उसका मतलब इंट्राडे रहता है, या कहीं पे आप उसे सी एन सी भी देख सकते हैं, उसका मतलब डिलीवरी रहता है। सो, अभी हमने कवर किए जितने भी मेजॉरिटी ऑफ ऑर्डर्स थे, बट आप अगर कोई ऑर्डर डालते हैं सो वो उसके भी दो ऑप्शंस रहते हैं, एक डे ऑर्डर और एक इमीडिएट और कैंसिल ऑर्डर, जिसे लोग ioc भी बोलते हैं। सो इमीडिएट और कैंसिल ऑर्डर का मतलब आप जैसे नाम से ही समझ सकते हैं, या तो वो इमीडिएटली एग्जीक्यूट हो जाता है और अगर वो एग्जीक्यूट नहीं होता है तो वो कैंसिल हो जाता है। जैसे आपने अगर सौ शेयर का कोई ऑर्डर प्लेस किया अभी, उसमें से मान लीजिए पचास शेयर ही एग्जीक्यूट हुए, सो बाकी पचास का ऑर्डर ऑटोमेटिकली कैंसिल हो जाएगा। फिर सेकेंड है day order. So day order का मतलब ये रहता है कि आपने अगर सुबह मान लीजिए साढ़े दस बजे कोई ऑर्डर आपने प्लेस किया और अगर वो तुरंत एग्जीक्यूट नहीं हुआ, सो आपका ऑर्डर अभी भी ओपन रहेगा मार्केट में जब तक कि आपकी वो प्राइस आ नहीं जाती। सो इसमें भी आपको दो ऑप्शंस मिलते हैं, एक good for day. Good for day मतलब आपका ऑर्डर वैलिड रहेगा थ्री थर्टी तक। अगर वो थ्री थर्टी तक कोई भी टाइम एग्जीक्यूट होगा तो ठीक है, अगर वो एग्जीक्यूट नहीं होता है बाय एनी चांस थ्री थर्टी तक तो आपका ऑर्डर थ्री थर्टी पे कैंसिल हो जाएगा। फिर दूसरा है good till day. So good till day मतलब मान लीजिए आपने मंडे को सुबह ग्यारह बजे कोई ऑर्डर प्लेस किया एंड आपने वो ऑर्डर की वैलिडिटी रख दी फ्राइडे तक। सो, अगर फ्राइडे तक भी आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं होता है तब वो जाके कैंसिल होगा। सो, वो पूरे वीक में मतलब मंडे टू फ्राइडे तक आपका ऑर्डर मार्केट में ओपन रहेगा जब तक कि आपकी वो प्राइस आ नहीं जाती। सो, हर ब्रोकर पे अगर आप देखेंगे सो इसको अलग तरीके से भी प्रेजेंट किया जाता है। सो, जैसे Bracket Order है तो आपको कहीं दिखेगा बी ओ, या Cover Order है आपको दिखेगा सी ओ, या अगर आप जैसे कैश में ऑर्डर डाल रहे हैं सो आपको दिख सकता है कहीं सी एन सी दिख सकता है, या आपको कहीं दिख सकता है डिलीवरी। सो ये डिपेंड करता है आप कौन से ब्रोकर पे रजिस्टर्ड हैं और आ, उनके प्लेटफॉर्म पे कौन सी टर्म्स यूज़ हो रहे हैं। तो ये थे stock market में different types of orders. But अगर आपको stock market basics जैसे कि सी ए जी आर या ट्रेडिंग या डीमैट अकाउंट क्या होता है, या डिफरेंट मार्केट पार्टिसिपेंट्स जैसे स्टॉक एक्सचेंज या डिपॉजिटरी क्या होता है, सो आप हमारा यूट्यूब चैनल जाके देख सकते हैं, वहाँ आपको ये सारे वीडियोस मिलेंगे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो सो प्लीज़ ये वीडियो को लाइक करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। Happy investing.